दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं news doot और मैं हूं आपका दूत सुधीर उपाध्याय। इन दिनों मध्य प्रदेश में 53-54 जिले हो चुके हैं। आने वाले समय में यदि यही हाल रहे तो यह संख्या 55-60 के आसपास पहुंच जाएगी, क्योंकि यह चुनावी वर्ष है। जी हां, मंडला जिले की ही बात कर लें तो यहाँ की दोनों तहसील, चाहे निवास हो या नैनपुर, अब जिला बनाने की मांग कर रहा है। और वह करे भी क्यों ना, क्योंकि हमारे ही इन नेताओं ने समय समय पर यह घोषणा की है कि यह जिला बनने लायक हैं। जी हाँ, बात नैनपुर के आत्मदाह की है। जब बीती शाम दो चिताएं नैनपुर थाने के सामने नैनपुर जिला बनाओ आंदोलन समिति की रखी गई तो प्रशासन हरकत में आया। सैकड़ों लोगों का हुजूम यह दृश्य देखने को पहुंच चुका और वहां हंगामे की स्थिति बन गई। किसी तरह ज्वलनशील पदार्थ डालने के बाद पुलिस ने अफरा तफरी भरे माहौल में उन दोनों आत्मदाह करने वाले युवक और युवती को नज़रबंद कर लिया, अरेस्ट कर लिया, जिससे मामला और हंगामे में बदल गया।
पकड़ लिए, पकड़ लिए। चल पहला कैसा है? अरे धुआं नहीं है यार, वो है यार, स्प्रिंग में सर।
मामा के विरोध में लगातार नारे लगते रहे। तब कहीं जब एक आत्मदाह करने वाले कार्यकर्ता को छोड़ा गया तब मामला कुछ शांत हुआ और दूसरा तो बीमार ही हो गया, जिसे अस्पताल ले जाना पड़ा। कहने का आशय यह है कि आंदोलन नैनपुर का चरम पर है। वहीं दूसरी तरफ निवास 2 दिन से बंद है। निवास यानी सांसद फगगन सिंह कुलस्ते का गढ़, उनका गृह निवास निवास में है। अब हालात यह हैं मध्य प्रदेश के कि आखिर जिला बनाएं तो बनाएं कैसे। इन दोनों स्थिति में मंडला खामोश है, जबकि अंदर ही अंदर अब मंडला में भी यह आवाज़ उठने लगी है कि क्यों ना मंडला को शंकर शाह संभाग घोषित कर दिया जाए। बताया यह भी जाता है कि राजधानी भोपाल में बीते 2 दिनों से नैनपुर को जिला बनाने की कवायदें तेज हो गई हैं। विधायक, सांसद और यहां तक कि मध्य प्रदेश के नेता मीटिंग पर मीटिंग कर रहे हैं कि नैनपुर को जिला अब कैसे घोषित किया जाए, क्योंकि यह तो उगलत निगलत पीर घनेरी जैसा मामला अब बन रहा है।
आश्चर्य यह है कि मध्य प्रदेश सरकार और सत्तासीन सरकार चुनाव के इस संवेदनशील समय में आखिर कैसे ऐसा निर्णय ले पाएंगी, यह देखना बाकी है। बहरहाल मामला फिलहाल नैनपुर में शांत है, लेकिन आंदोलन पिछले 50 दिनों से अधिक दिनों से ज़्यादा जारी है। वहीं निवास भी अब आंदोलन की ओर बढ़ रहा है। धन्यवाद। जय हिंद।